Hello friends, welcome, my name is Kamalvir. आज की इस वीडियो का हमारा टॉपिक है nationalism in India. ये एक ऐसे है जिसके ऑथर हैं Rabindranath Tagore. ये ऐसे पब्लिश हुआ था 1917 में और आपका पेपर है Indian Literature, यूनिट नंबर है 1। देखो, इस पेपर का नाम Indian Literature भी लिखा जाता है, इंडियन राइटिंग इन इंग्लिश ये भी लिखा जाता है, ठीक है। तो ये सेम पेपर है। सो nationalism के बारे में इनका ऐसे है, वो हमें समझना है। तो nationalism बेसिकली है क्या? सो nationalism दो वर्ड से मिलके बना है। एक तो है नेशन, ठीक है, नेशन से नेशनल, है ना, सेम ही वर्ड हो गया नेशनल, और plus ism, ism nationalism. Nation का क्या मतलब होता है, नेशनल का क्या मतलब होता है? स्टेट, या हम कहें कंट्री, ठीक है, कंट्री आपका देश, ओके, आपका देश, आपकी कंट्री, आपका देश, ये है नेशन। इसके अलावा भी नेशन के कई सारे मीनिंग होते हैं, वो डेप्थ में जाने की हमें ज़रूरत नहीं है क्योंकि हम तो इंग्लिश लिटरेचर के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं। तो नेशन, नेशनल हो क्या हो गया, देश। इज्म का क्या मतलब होता है? हिंदी में वाद और इंग्लिश में आइडियोलॉजी, ठीक है। तो ये क्या बना, नेशन यानी कि आपकी कंट्री, इज्म का क्या मतलब है, आइडियोलॉजी यानी कि विचारधारा। तो नेशन से जुड़ी हुई आइडियोलॉजी, ठीक है। जैसे फेमिनिज्म क्या होता है, फेमाइन, वीमेन से जुड़ी हुई आइडियोलॉजी। मार्क्सिज्म क्या होता है, कार्ल मार्क्स के आइडियाज। गांधीज्म क्या होता है, गांधी जी के आइडियोलॉजी, यही होता है ना। लिबरलिज्म, लिबर्टी यानी कि स्वतंत्रता से जुड़ी आइडियोलॉजी। ऐसे ही nationalism क्या है, नेशन से जुड़ी आइडियोलॉजी। और ये आइडियोलॉजी हमें ये बताती है कि नेशन का जो आप कह लो शेप कैसा होना चाहिए, कैसा नहीं होना चाहिए, एक नेशन का क्या पर्पस होता है, क्या पर्पस नहीं होना चाहिए कि नहीं, नेशन किस तरीके से बना है, इसका बर्थ कैसे हुआ है, इसका गोल क्या है, टारगेट क्या है, हर एक चीज़ के बारे में ये आइडियोलॉजी बताती है। देश से जुड़ी हर एक चीज़ के बारे में ये आइडियोलॉजी बताती है। ये तो आपको मीनिंग मीनिंग समझ आ गया। Rabindranath Tagore का बर्थ हुआ 1861 में, 1941 में इनकी डेथ हो गई, ठीक है। अभी ये चीज़ें कभी एग्जामिनेशन में आपके नहीं पूछी जाएंगी, लेकिन फिर भी बता देता हूँ। 1901 में इन्होंने एक एक्सपेरिमेंटल स्कूल खोला शांति निकेतन में। 1913 में इन्हें नोबेल प्राइज़ मिला गीतांजलि के लिए। 1921 में इन्होंने विश्व भारती यूनिवर्सिटी को ओपन किया। लिखना चाहते हो तो लिख देना एग्जाम में, नहीं लिखना चाहते तो कोई दिक्कत नहीं। सो nationalism के बारे में इस ऐसे में इन्होंने क्या लिखा? सबसे पहले इन्होंने लिखा कि nationalism क्या है, एक तरीके का वेस्टर्न कंसेप्ट है, यानी कि इंडियन एशियन कंसेप्ट नहीं है। Nationalism क्या है, एक वेस्टर्न कंसेप्ट है। फिर से पहले वाली बात पे आओ, nationalism किससे बना है, नेशनल, नेशनल बना है नेशन वर्ड से। और ये कहते हैं कि ये वेस्टर्न कंसेप्ट इस वजह से है, क्यों है वेस्टर्न कंसेप्ट, क्यों है? तो ये कहते हैं वेस्टर्न कंसेप्ट ये इस वजह से है क्योंकि नेशन का जो आइडिया है वही वेस्टर्न है।
कि नहीं? एशिया में कहीं आपने नेशन वर्ड, नेशन का कंसेप्ट सुना है? वो कह रहे हैं ही नहीं। वो कह रहे हैं कि नेशन का कंसेप्ट ही वेस्ट में डेवलप हुआ था, नेशन से जुड़ी आइडियोलॉजी है तो ये वेस्ट की आइडियोलॉजी है। समझ रहे हो ना? ठीक है ना। तो इसका मतलब क्या है, ये वेस्टर्न आइडियोलॉजी है क्योंकि वेस्ट में ही डेवलप हुआ नेशन का आइडिया पहली बार। आगे क्या कहते हैं, reason behind development of this idea, क्यों क्यों ये आइडिया डेवलप हुआ? तो आइडिया तो इसलिए डेवलप हुआ ना क्योंकि वहां पे नेशन बना था। तो नेशन क्यों बना था ये तो बता दो। तो वो कहते हैं socio economic needs of society, वहां के समाज की कुछ आर्थिक और सामाजिक ज़रूरतें थी, सोशियो इकोनॉमिक नीड्स थी, वो नीड्स को उन्हों, उनको फुलफिल करना था। तो उन नीड्स को वो फुलफिल कैसे करते? हमारे यहाँ क्या होता है, अगर राजा को पूरी प्रजा को अपने पीछे पीछे दौड़ाना है तो या तो वो फोर्स का यूज़ करता है, लेकिन फोर्स का यूज़ कब तक करेगा? फिर राजा क्या करता है, हम्म, रिलीजन का यूज़ करता है कि नहीं, धार्मिक बातों में उलझा के पूरी प्रजा को अपने पीछे लगा लेता है। यही होता है ना। देख लो आज के टाइम पे कौन सा ऐसा कंसेप्ट है, कौन सी ऐसी आइडियोलॉजी, कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एकजुट कर सकती है, इकट्ठा कर सकती है, एक आदमी के पीछे लगा सकती है। आपने देखा वो कितने सारे आजकल तो फेक बाबा भी हैं कि नहीं। तो ऐसे India और एशिया में रिलीजन का कंसेप्ट है, वैसे वो कह रहे हैं कि नेशन में कंसेप्ट था, वेस्ट में कंसेप्ट था नेशन। वो कह रहे हैं कि उन्होंने ये कंसेप्ट, ये आइडिया लोगों को बेचा और लोगों को अपने पीछे लगा लिया। ठीक है, तो लोगों को समझाया गया कि यार ये बाउंड्री देखो, ये हमारा नेशन है, ये बाउंड्री है, ये हमारी गवर्नमेंट है, है ना, ये आप कह लो कि हमारी ये, ये पॉपुलेशन है, तो ये हमारी टेरिटरी है, ये हमारा नेशन है, हमें इसको डेवलप करना है, हमें इसको सस्टेन करना है, हमें इसको प्रोटेक्ट करना है, हमें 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 करके इन्होंने एक वी फीलिंग आ गई लोगों में कि हम हम किस नाम पे, पहले लोग होते थे धर्म के नाम पे, हम हम सभी हिंदू हैं, हम सभी मुस्लिम हैं, यहाँ पे आ गया हम सभी इस नेशन के वासी हैं। तो एक नया आइडिया लोगों को जोड़ने के लिए। और लेकिन धर्म का आइडिया तो कुछ और होगा ना, पर्पस कुछ और होगा, लेकिन यहाँ पे पर्पस कुछ और ही था। Nation was organised self interest of whole people, सभी लोगों की ज़रूरतें इससे पूरी हो रही थी। कैसे समझते हैं, वो कह रहे हैं opportunities arise from new society, industrialism and science. देखो समझो अभी वो कह रहे हैं कि सिक्सटीन्थ और सेवनटीन्थ सेंचुरी में आते आते क्या हुआ, इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ, साइंस का रेनेसांस हो गया, कई सारी एनलाइटनमेंट एरा चला, तो कई सारी चीज़ें हुई। तो वेस्ट में क्या बननी शुरू हुई, बड़ी बड़ी फैक्ट्री बननी शुरू हो गई, ठीक है, बड़ी बड़ी फैक्ट्री, चिमनियों से धुआं निकला है, निकल रहा है, तो ये फैक्ट्री बनना शुरू हो रही थी। एक फैक्ट्री यहाँ बनी, एक फैक्ट्री यहाँ बनी। तो अभी दो चीज़ों की ज़रूरत थी फैक्ट्री को चलाने के लिए, वर्कर्स की ज़रूरत थी, ठीक है जी, ओके। तो इसके अलावा फैक्ट्री और इस सारे रीजन को प्रोटेक्ट करने के लिए पुलिस की ज़रूरत थी, और इस सारे रीजन में रूल रेगुलेशन चलाने के लिए गवर्नमेंट की ज़रूरत थी। तो कह रहे हैं कि यहाँ के लोगों ने, जो बड़े-बड़े पूंजीपति थे, कैपिटलिस्ट थे, उन्होंने कहा कि ये जहाँ जहाँ भी ये फैक्ट्रीज़ हैं, ये हमारी टेरिटरी है और ये हमारा नेशन है। इन वर्कर्स के दिमाग में भी यही डाला कि ये आपका नेशन है, इसे प्रोटेक्ट करो, यहाँ की फैक्ट्री में ही काम करो, यहाँ से जाओ नहीं, ठीक है। और यहाँ के ताकि ये सारी चीज़ें इसलिए की गई ताकि ये एक बाउंड्री सेट हम कर सके और इस बाउंड्री में जितने भी सारे आप कह लीजिए रिसोर्सेज हैं उन्हें यूज़ कर सके, एक्सप्लॉइट कर सके। सभी लोगों को एकजुट किया गया इस नाम पे, ये करवाने के लिए, और कहा गया ये हमारा नेशन है ना, इसलिए ये बाउंड्री, ये टेरिटरी हमारी है, ओके। और वर्कर्स ने कहा कि हाँ हमारी टेरिटरी है, तो वर्कर कह रहे हैं कि हम तो यहीं काम करेंगे। पुलिस कह रही है कि हाँ ये हमारी टेरिटरी है, हमें तो इसे प्रोटेक्ट करना है। गवर्नमेंट कह रही है कि हमारी टेरिटरी है, हमें यहाँ पे अच्छा रूल रेगुलेशन लाना है। लेकिन ये सारी चीज़ के पीछे पर्पस क्या था, यहाँ के रिसोर्सेज को अच्छे से यूज़ किया जाए और कैपिटलिस्ट यहाँ से ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट अर्न कर सके, ठीक है। तो इस वजह से कंसेप्ट डेवलप हुआ। क्या था, to get benefit from these condition people need to come to each other. लोगों को आपस में जुड़ने की ज़रूरत थी, लोगों को जोड़ने की ज़रूरत थी, बल्कि लोगों की ही ज़रूरत थी। काम कौन करता फैक्ट्री में। People came from rural areas to factories. Rural area दूर दूर से सारे लोग फैक्ट्री के आसपास आ रहे हैं और उसके आसपास ही फिर बाउंड्री बना दी, ये हमारा देश है। Industrial revolution was the reason behind nationalism. ये पॉइंट लिखने वाला है कि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन से ही nationalism का जन्म हुआ। Nation as a group of people came to organize to get benefit and their interest, to fulfil their interest. Worker को भी फायदा हुआ, जॉब मिल गई। कैपिटलिस्ट को तो पैसा कमा रहा है वो तो फैक्ट्री में से, पुलिस को भी जॉब मिल गई, पुलिस को काम भी मिल गया। सरकार को, सरकार को क्या फ़ायदा हुआ, लोग सरकार में जाने लगे, पीएम बन रहे हैं, प्रेसिडेंट बन रहे हैं, उनका भी फ़ायदा है इस नेशन नाम के कंसेप्ट और इस बाउंड्री के कंसेप्ट के ऊपर। The social relationship is instrumental, new relationship in nation are instrumental. वो कह रहे हैं कि ये सारे जो रिलेशन थे ना, ये इंस्ट्रूमेंटल थे। हम कहते हैं कि हम इंडियन हैं, वो कह रहे हैं कि ये आपके अंदर की जो भावना है, इंडियन है, पाकिस्तानी है, नेपाली है, ये जो आपकी वी फीलिंग है ना, ये इंस्ट्रूमेंटल है, ये आपने अपने फ़ायदे के लिए डेवलप की है। इस फीलिंग का आप यूज़ करते हो किस चीज़ के लिए? यही बाउंड्री बनाने के लिए, फिर उस बाउंड्री से फ़ायदा लेने के लिए। ठीक है, चलो ये तो अभी फर्स्ट पार्ट होगा इस वीडियो का। सेकंड पार्ट में फिर और अच्छे से डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो अगर आप लोग प्रिपेयर कर रहे हो MA English Literature में किसी भी टॉपिक में, तो सभी टॉपिक के लिए, सभी सब्जेक्ट के लिए वीडियो नो वीडियो लेक्चर और नोट्स अवेलेबल है हमारे ऐप और वेबसाइट के ऊपर। ऐप का नाम है Amanpathshala dot Aman pathshala, website का नाम है aman pathshala.com। तो MA English Literature के जितने भी सब्जेक्ट हैं, जितने भी टॉपिक हैं, सभी के ऊपर वीडियोस और नोट्स अवेलेबल हैं हमारे ऐप और वेबसाइट के ऊपर। ऐप का नाम है Amanpathshala, वेबसाइट का नाम है amanpathshala.com। Link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी गिवन है, वहाँ से भी क्लिक करके ज्वाइन कर सकते हो, या ये नंबर भी गिवन है, अगर कुछ भी पूछना हो तो ये नंबर पे भी कॉन्टैक्ट करके आप मुझसे पूछ सकते हो MA English Literature के लिए। Okay, so thank you for watching this video. अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। Bye bye.